Hello guys welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास एट का maths NCERT chapter number six square and square root exercise 6.4 का क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास find the square root of each of the following numbers by division method. अब देखिए आपने इनकी square root prime factorisation method से तो आपने निकाल लिए, ठीक है। इस वाले क्वेश्चन के अंदर आपको ये जो square root निकालने हैं वो निकालने हैं अपने को डिवीजन मेथड का यूज़ करके। क्या है ये डिवीजन मेथड, किस तरीके से यूज़ होता है, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज आपको पता होनी चाहिए कि डिवीजन मेथड का यूज़ कैसे अपन करते हैं। तो सबसे पहली बात तो फॉर्मेट की बात आती है कि फॉर्मेट क्या होता है डिवीजन मेथड का, क्लियर है। तो यहाँ पर अगर हम डिवीजन मेथड के फॉर्मेट की बात करें तो फॉर्मेट होगा आपका बिल्कुल सिंपल सा। फर्स्ट वाला मैं पार्ट कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो फर्स्ट वाला पार्ट मैं करने जा रहा हूँ और आपको कैसे बनाना है इसका फॉर्मेट देखिए। सबसे पहले आपको ऐसे लाइन खींचनी है, ये आपने लाइन ड्रॉ कर दी, फिर ऊपर आपको इस टाइप से करना है, ठीक है। प्राइम फैक्टराइजेशन, प्राइम फैक्टराइजेशन जैसा नहीं है कि आपको यूं करना है, यूं करना है, फिर यूं, नहीं, वो वाला नहीं है, ठीक है। ये थोड़ा सा डिफरेंट है। इसका फॉर्मेट देखिए, सबसे पहले आपको ऐसी ही लाइन बनानी है, फिर यूं, और उसके बाद में थोड़ा सा यूं गैप देके और यूं आपको फॉर्मेट बनाना। क्लियर है बात, आ गया फॉर्मेट बनाना। ये आपने फॉर्मेट बना लिया, ऐसे फॉर्मेट बनाना है आपको, ठीक है। उसके बाद में ये 204 का हम कर रहे हैं तो 204 हमने यहाँ पर लिख दिया, ये लीजिए 204, ठीक है। अब 204, अब देखिए यहां पर क्या ध्यान रखना है आपको, जब हम डिवीजन मेथड का यूज करके जब square root फाइंड करेंगे हम, आपको पता है square root और square root के अंदर जो पेयर्स बनते हैं वो कितने कितने के बनते हैं, जैसा कि हमने प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में भी बनाया था, टू टू के पेयर्स बनाए थे, ठीक है। यहां पर भी अपने को बेटा टू टू के पेयर्स बनाने, कितने कितने के पेयर्स बनाने, टू टू के पेयर्स बनाने। और ये याद रखना है आपको कि जब हम टू के पेयर्स बनाएंगे तो हमारे को स्टार्ट कहां से होना है। फॉर एग्जाम्पल यहां पर टू जीरो फोर लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, टू जीरो फोर। तो जब हम इसके पेयर बनाएंगे तो आपको स्टार्ट यहां से नहीं होना है, ऐसा नहीं है कि आप यूं कर दो ट्वेंटी थ्री का पेयर बना, पहले यूं बनाया आपने पेयर और फिर यूं बनाया, नहीं, आपको क्या करना है, आपको पीछे से स्टार्ट होना है। कहां से स्टार्ट होना है, पीछे से स्टार्ट होना है। पीछे से स्टार्ट मतलब यहां से जीरो फोर से, यहां से ये फोर जीरो, ये एक पेयर बन गया, फिर टू का ये वाला पेयर बन गया, ऐसे स्टार्ट होना है। आप कहोगे सर सिमिलर बात ही तो है, पहले भी इस पे ऐसे ही तो बन रहा था पेयर। नहीं, जब ऑड नंबर ऑफ टाइम्स अगर आपकी डिजिट्स जो आएगी वो ऑड आएगी, फॉर एग्जांपल आपका फोर नाइन सिक्स टू फाइव इस टाइप की अगर डिजिट आ गई तो फिर गलत हो जाएगा आपका। तो फॉर्मेट क्या कहता है, मैं आपको बिल्कुल फॉर्मेट से सिखाऊंगा कि आपको पीछे से पेयर्स बनाने, आगे से पेयर्स कभी भी नहीं बनाने आपको, पीछे से पेयर्स बनाने। अब देखिए फॉर एग्जांपल अगर हम इसका पेयर बनाएंगे तो पीछे से स्टार्ट होंगे फाइव टू, ये एक पेयर बन गया, फिर सिक्स नाइन, जैसे नाइन सिक्स का ये एक पेयर बन गया, और ये फोर अकेला रहेगा, तो इस फोर के नीचे आप एक, तो ये इस टाइप से आपको बनाना है। क्लियर है बात। तो देखिए यहाँ पर टू थ्री जीरो फोर था तो हमने पीछे से स्टार्ट किया पेयर, तो पीछे से पेयर जब हमने स्टार्ट किया तो एक तो जीरो फोर वाला बनेगा और एक ट्वेंटी थ्री वाला बनेगा, ये बना दिया हमने।
क्लियर है? ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट वाला जो पेयर है, फर्स्ट वाला पेयर क्या है यहाँ पर 23 है। फर्स्ट वाले पेयर को आपको फोकस करना है। फर्स्ट वाला पेयर क्या है हमारे पास में 23 है, तो 23 को फोकस करना है। अभी बहुत सारे एग्जाम्पल है, अभी ये क्वेश्चंस अपन करेंगे ना, सेट हो जाएगी चीजें अपना, चिंता मत करो। पहले वाले क्वेश्चन में मत घबराओ कि अरे सर ये कैसा हो रहा है, ये नहीं। अभी फर्स्ट वाला करेंगे, फिर सेकंड वाला भी करेंगे, सेकंड वाला नहीं आएगा तो थर्ड वाला आएगा, है ना, आ जाएगा आपको, बस थोड़ा सा पेशेंस रखो। क्लियर है? चलिए तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फर्स्ट वाला पेयर क्या है हमारा, फर्स्ट वाला पेयर है हमारा 23। अब हमें क्या करना है, इस 23 को हमारे को फोकस करना है, 23 को फोकस करना है और हमें ये देखना है कि 20 जो 3 है ये किसके नियरेस्ट आता है, किसके स्क्वायर के नियरेस्ट आता है। तो आप देखोगे 23 जो है वो, अ, हमारा आता है 4 का स्क्वायर और 5 के स्क्वायर के बीच में, ठीक है, क्योंकि 4 का स्क्वायर बेटा 16 होता है और 5 का स्क्वायर हमारा 25 होता है, और 23 जो नियरेस्ट आता है वो 16 और 25 के नियरेस्ट आता है। हालांकि 25 के नियरेस्ट ज़्यादा है, बट 25 ले सकते हैं क्या, क्योंकि यहाँ तो 23 है ना, तो 25 क्यों लेंगे, ज़्यादा नंबर थोड़ी लेंगे, हम क्या लेंगे, कम नंबर लेंगे। तो 23 के नियरेस्ट कौन सा है, 4 का स्क्वायर है 16। बात समझ में आ रही है क्यों हमने 5 का स्क्वायर नहीं लिया, क्योंकि 25 हमारा 23 से ज़्यादा आएगा। तो हम, हम कभी भी डिवाइड करते तो हम कम पे तो जाते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने कहा 4 और ये लो 15 है ना, और इसको डिवाइड करो, 4 डिवीजर है 15 डिविडेंड है, अब इसे डिवाइड करो तो क्या आप 4 4 या 16 कर देते हो? नहीं करते हो ना, आप क्या करते हो, 4 3 या 12 ही करते हो, करते हो ना, ऐसे ही करते हो। 4 3 या आप क्या करोगे, 4 3 या 12, आप कम पे ही जाओगे, ठीक है। तो यहां पर भी आपको क्या करना है, कम पर ही जाना है। तो 4 का स्क्वायर हमने देखा नियरेस्ट बिल्कुल कौन सा स्क्वायर है, 4 का स्क्वायर है, तो 4 का स्क्वायर क्या 16, तो आप यहां लिखोगे 4 और यहां लिखोगे 16, ठीक है, ये स्क्वायर ही है। तो 4 का स्क्वायर हमने लिया 16, 23 में से जब 16 लेस करेंगे तो देखिए 13 में से 6 लेस करो कितना आएगा, 7, बस 7 आएगा। और देखिए यहां पर अपने को क्या करना है, अब यहां पर 4 लिखा मैंने, जो नंबर ये है, जो नंबर यहां पर होगा, यहां पर जैसे 4 है, कभी किसी के 5 आएगा, किसी के 7 आएगा, कुछ भी आ सकता है नंबर यहां पर। तो यहां पर जो नंबर होगा उसी को आपको वापस से प्लस करना है। क्लियर है? जो नंबर होगा उसी को, फॉर एग्जांपल यहां पर 5 होता तो प्लस 5 कर देते हैं, यहां पर 6 होता तो प्लस 6 कर देते हैं। जो नंबर होगा उसी को ही आपको क्या करना है, ऐड करना है। तो 4 प्लस 4 क्या होगा, 8, ठीक है। अब कई जने क्या करते हैं, कई जने इंटू 2 भी कर देते हैं, तो वो भी कर सकते हो आप। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहां पर जो नंबर होगा उसको मल्टीप्लाई कर दो किससे, 2 से। हमेशा क्या 2 से ही करना है? जी हाँ, वहां पर हमेशा 2 से करना है मल्टीप्लाई, ठीक है। तो नंबर वही आएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहां पर अगर मैं प्लस फोर करूं चाहे मल्टीप्लाई 2 करूं, बात तो एक ही ना, 4 2 या 8 ही आएगा। क्लियर है बात? चलिए अब देखिए यहां पर 7 आ गया। अब यहां पर आगे नेक्स्ट वाला पेयर क्या है, 0 4 है। इस 0 4 को हमारे को पूरे को नोट करना है, ये ध्यान रखना, पूरे को नोट करना है, पूरा पूरा मतलब पूरा पेयर को नोट करना है। ऐसा नहीं कि 7 के बाद में 0 है तो ओनली 0 लिखो, 1 डिजिट ही लिखो, नहीं, डिवीजन जैसा नहीं चलना है यहाँ पर। यहाँ पर क्या करना है, ये जो पूरा पेयर बना हुआ है, पेयर का पेयर साथ में आएगा, ठीक है, नहीं तो एक दूसरे क्या हो जाएंगे, नाराज हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। जीरो अगर चल गया तो फोर नाराज हो जाएगा, फोर चल गया तो जीरो नाराज हो जाएगा, दोनों के दोनों साथ आएंगे, मतलब पेयर आपको याद रखना है कि पेयर पूरा साथ आएगा। क्लियर है। अब सीखने वाली बात यहां पर है, अब समझना थोड़ी सी। अब देखिए यहां पर एट है, एट के साथ में यहां पर देखिए मैं आपको यहां पर समझाता हूं, ये एट है, ये एट था, एट के पास में यहां पर मैं ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं और ये वाली जो वैल्यू होगी वही सेम ये वाली वैल्यू होगी, उसको मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या आना चाहिए, ये जो नंबर आपके सामने दिया हुआ है सेवन जीरो फोर आना चाहिए। बात समझ में आ रही है? ठीक है, अभी फटाफट फटाफट करेंगे, अभी फर्स्ट वाले पार्ट में लगेगा बस अपने को टाइम, अभी सेकंड थर्ड फटाफट करेंगे अपन, ठीक है। मतलब आप समझ रहे हो, यहां पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं, ये दोनों वैल्यू सेम होगी, ये ध्यान रखना, ये जो वैल्यू होगी वही वैल्यू ये होगी। मतलब कौन से डिजिट रखूं यहां पर, मैं ऐसा कौन सा डिजिट रखूं तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर, मतलब इस यहां पर और यहां पर ऐसी कौन सी डिजिट आएगी जिनको हम क्या करें, मल्टीप्लाई करें तो सेवन जीरो फोर बन जाए, बताओ। तो अब आप कहोगे सर कैसे पता लगाया ये, ठीक है, तो इसकी भी मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता देता हूँ। देखो यूनिट डिजिट से खेलो यहाँ पर, square root ये जो चैप्टर है ना, ये यूनिट डिजिट से खेलना सिखा रहा है आपको, और कुछ भी नहीं है। क्लियर है? तो यूनिट डिजिट से ही आपको खेलना है। अब मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखना, यहाँ पर देखो, यहाँ पर यूनिट डिजिट क्या है, आंसर में क्या है यूनिट डिजिट फोर है ना, यहाँ पर यूनिट डिजिट क्या आ रही है, फोर आ रही है। अब आपको पता है यहाँ पर मैं ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं जिससे कि हमारा फोर बन जाए, बताओ। दोनों वैल्यू सेम होगी, ये बात ध्यान रखना। अगर यहाँ पर टू रखूंगा तो यहाँ पर भी टू, यहाँ पर थ्री रखूंगा तो थ्री। अब आप देखोगे कि फोर जो होता है यार, फोर किस किस को मल्टीप्लाई करने पर आता है, टू टू को मल्टीप्लाई करने पर आता है, एक तो आता है ना, और एक एक फोर यूनिट डिजिट कब आएगा, एट इंटू एट करोगे जब सिक्सटी फोर, देखो टू टू जा four and eight into eight करोगे तो सिक्सटी फोर। यहाँ पर भी यूनिट डिजिट फोर आ रहा है, यहाँ पर भी फोर आ रहा है। दिखाई थी ना मैंने यूनिट डिजिट की table, zero to nine, zero to ten, one to ten तक के मैंने आपको यूनिट डिजिट बताए थे और उसके स्क्वायर्स भी बताए थे। तो बेटा वही तो चीज़ है यहाँ पर, ये स्क्वायर ही तो हो रहा है, जो जो नंबर यहाँ पर आएगा, जो डिजिट यहाँ पर आएगी, वो डिजिट ही तो यहीं पे आएगी सेम, और उनको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा फोर आना चाहिए। हम यूनिट डिजिट से खेलेंगे ना, पूरा डिवाइड करने की क्या जरूरत है, करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा फोर आ रहा है यूनिट डिजिट, सेवन जीरो फोर में फोर यूनिट डिजिट है, तो यूनिट डिजिट से खेलो बस। तो हमने देखा कि यहाँ तो यहाँ पर पॉसिबिलिटीज टू की है, यहाँ पर या तो टू होगा या फिर पॉसिबिलिटीज सेवन की है, सॉरी एट की है, किसकी है, एट की है, ठीक है। पॉसिबिलिटीज पता चल गई, तो अब आपको देख लेना है बस। तो एट अगर मैं टू रखता हूं तो यहां पर टू और फिर यहां पर भी टू आएगा, और उसको मल्टीप्लाई करके देख लो। और सिंपल सी बात है यार, एटी टू को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या सेवन जीरो फोर पे चल जाएगा क्या, बताओ। एटी टू को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो वन सिक्सटी समथिंग कुछ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर सिंपल सी बात है, क्या होगा, एटी टू नहीं होगा, एटी एट होगा। एट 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 जब आप करोगे तो आपका सेवन जीरो फोर होगा। ये तो एट ये वाला है, ठीक है। बाकी यहां पर हमने जो ऑब्जर्वेशन निकाला यहां पर इनको ऐसे करके तो एट एट आएगा। क्लियर है? तो कुल मिलाकर यहां पर हमने जो डिजिट निकाली वो क्या निकाली, एट निकाली।
क्लियर है बात? ठीक है, और उसको एट को एट से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? सेवन जीरो फोर आएगा। वो हमने निकाल लिया अभी, आप करके देख लेना भले इसे, सेवन जीरो फोर आएगा। ठीक है, और ये हो गया हमारा जीरो। तो कितने, कौन सी डिजिट आई थी यहाँ पर? एट आई थी, इस एट को यहाँ पर लिखना है। अरे यहाँ पर थोड़ा स्पेस नहीं दिया मैंने, ऊपर ऊपर लिखना होता है एक्चुअली, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक मिनट रुको, मैं एक पेन चेंज करके लिख लेता हूँ। देखो यहाँ पर सबसे पहले तो हमने फोर से स्टार्ट किया था ना, तो फोर लिखना होता है। फोर से स्टार्ट किया था ना, स्क्वायर वाला करा था मैंने, ट्वेंटी थ्री का पेयर बनाया था, तो फोर का स्क्वायर नियरेस्ट, तो मैंने ये फोर लिखा था। फिर नेक्स्ट वाला ये यहाँ पर डिजिट आई थी, इसको लिखना होता है। ये डिजिट क्या आई थी हमारी? एट आई थी, तो फोर्टी एट। तो फोर्टी एट क्या होगा इसका? टू थ्री जीरो फोर का square root क्या होगा हमारा? फोर्टी एट होगा। बिल्कुल आसान है, मैं फिर से कह रहा हूँ, इसको इतना प्रेशराइज मत लो कि यार ये इतना टफ है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड अच्छा था, अगर एग्जाम में डिवीजन मेथड आ गया तो हम कैसे करेंगे, कुछ भी नहीं है ये, मैं फिर से कह रहा हूँ आपको। ठीक है, अभी हम करेंगे और करेंगे, इनकी प्रैक्टिस करेंगे, आप चिंता मत करो, बहुत बेहतरीन तरीके से मैं आपको ये सब चीज़ें करवाऊंगा। अभी थोड़ा सा आप बस कंटिन्यू बना रहे हैं वीडियो में, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, अब देखिए फोर फोर एट नाइन है, इसको अपन करते हैं। ठीक है, अभी तीन चार एग्जाम्पल तो देखो कम से कम, जब भी तो होगा। आप सोच रहे हो कि पहला हम देखें, पहले में यहाँ बस सब चीज़ें आ जाए, नहीं, पॉसिबल नहीं है ऐसा। चलो यहाँ पर फॉर्मेट आपको पता है ना, ऐसे ही बनाते हैं, ये मैंने बना दिया फॉर्मेट फोर फोर एट नाइन, मैंने लिखा ये लो फोर फोर एट नाइन। पेयर कहाँ से बनाते हैं, मैंने आपको बताया पीछे से बनाते हैं, तो ये एक पेयर बन जाएगा दो का, और ये एक पेयर बन जाएगा। क्लियर है। अब हमें क्या करना है, फर्स्ट वाला जो पेयर है फोर्टी फोर, इस फोर्टी फोर को क्या करना है, फोकस करना है। क्लियर है। अब सुनना बस, मैं जो बोलूं पहले वाले में मैंने सिखा दिया, अब सुनना बस। देखो फोर्टी फोर जो है इसको हमने फोकस करना है, फर्स्ट पेयर जो था फोर्टी फोर था। अब फोर्टी फोर किसके नियरेस्ट है मुझे ये बताओ, तो आप कहोगे फोर्टी फोर जो है सर आ, किसके स्क्वायर के नियरेस्ट है, तो आप कहोगे सिक्स का स्क्वायर सर थर्टी सिक्स होता है एंड सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है। सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होता है एंड सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है। सर फोर्टी नाइन तो नहीं लेंगे, हम क्या लेंगे, थर्टी सिक्स लेंगे, मतलब सिक्स का स्क्वायर लेंगे। क्लियर है बात। तो यहाँ पर अपन क्या लिखेंगे, सिक्स का स्क्वायर, मतलब सिक्स लिखेंगे ओनली, है ना। और जो यहाँ पर लिखते हैं, मतलब हमने क्या लिया, सिक्स का स्क्वायर लिया ना, तो यहाँ पर आपको ऊपर आंसर में सिक्स लिखना है, ये सिक्स लिख दिया मैंने। क्लियर। कितना लिया सिक्स का स्क्वायर, थर्टी सिक्स, तो यहाँ पर लिख देना है आपको थर्टी सिक्स। और मैंने यहाँ पर बताया या तो आप चाहे मल्टीप्लाई टू कर लो, चाहे इसी नंबर को आप क्या कर लो, प्लस कर लो, प्लस सिक्स कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, बात एक ही होती है। तो सिक्स प्लस सिक्स कितना होता है, ट्वेल्व, तो आप यहाँ लिख लो ट्वेल्व। क्लियर है। अब फोर्टी फोर में से जब थर्टी सिक्स लेस करोगे तो कितना आएगा बताओ, तो फोर्टीन में से सिक्स लेस करोगे तो कितना आएगा, एट आएगा। और फोर्टी फोर में से और फोर ये थ्री हो गया, थ्री में से थ्री जीरो आएगा, एट ही आएगा, मतलब फोर्टी फोर में से थर्टी सिक्स लेस करेंगे तो, ठीक है। और एट और उसके बाद में नेक्स्ट पेयर आएगा, ध्यान रखना ओनली एट नहीं आएगा। देखिए नेक्स्ट जो है ये एटी नाइन है, पूरा पेयर है, तो पूरा एटी नाइन आपको लिखना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि ओनली एट लिखना है, ये बात ध्यान रखना, पूरा पेयर आएगा नीचे, ठीक है।
अब देखिए अब क्या करना है अपने को, यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखी जाए, समझना देखो बात को, यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखी जाए। देखिए ये 12 है, इस 12 को आप लिख लीजिए साइड में। अब 12 के 12 यहाँ पर लिखा मैंने, यहाँ पर, यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखी जाए कि यहाँ पर भी उसी वैल्यू से मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या है, 89, 889 आए। अब आ रही है समझ में बात, ठीक है। मैंने 12 लिखा, देखिए यहाँ पर जैसे 8 था ओनली तो 8 लिखा था और उसके साथ मैं ऐसी कौन सी वैल्यू रखूँ, यहाँ पर वैल्यू क्या है 12 है तो मैंने 12 लिख दिया, ठीक है। 12 के साथ में यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखी जाए जिसको उसी वैल्यू से मल्टीप्लाई करने पर हमारे को ये पूरे का मल्टीप्लाई करने पर 889 आए, बताओ तो कौन सी, तो आप किससे खेलोगे, यूनिट डिजिट से, ओनली यूनिट डिजिट से खेलना, ठीक है। अब आप कहोगे सर यहाँ पर 9 आ रहा है, 9 आ रहा है, इसका मतलब है कि सर 3 इंटू थ्री हुआ होगा, ठीक है, क्योंकि ये दोनों नंबर डिजिट सेम है, तो यहाँ पर 3 तो यहाँ पर भी 3, तो 3 3 जा 9 आ सकता है, पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल, मैं कहूँगा बिल्कुल पॉसिबल है। और एक कौन सा है, एक है सर सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है, ठीक है, पॉसिबल है, यहाँ पर भी यूनिट डिजिट 9 आ रही है, ठीक है। अब आप खुद देखो, अगर मैं 3 रखता हूँ तो आप खुद लॉजिक लगाओ, 123 अगर मैं रखता हूँ, 123 अगर मैं यहाँ पर 3 रखता हूँ तो 123 को 3 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 300 कुछ समथिंग बनेगा। यहाँ पर क्या है वैल्यू 889 है, लॉजिक लगाओ बस और कुछ नहीं। यहाँ पर क्या है 889 है, तो मतलब 3 तो नहीं होगा, फिर क्या होगा सर 7 होगा बिल्कुल, तो आप अपनी तरफ से 7 लगा लीजिए, ये लीजिए 7, तो मतलब यहाँ पर 7 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, बस चेक मत करो बस, ज़्यादा ऑब्जर्वेशन चलेगा और कुछ ही नहीं है, ठीक है। तो ये 7 किया हमने और ये 889, इतना अपने पास में टाइम नहीं है कि हम पूरा चेक करें, नहीं, ये शॉर्ट अप्रोच बता रहा हूं मैं, एग्जाम में बहुत काम आएगी। तो ये 7 8 8 9 और 8 8 9 में से जब माइनस करोगे तो 0 आएगा, सिंपल सी बात है। तो क्या डिजिट आई थी यहाँ पर हमारी, 7 आई थी, तो यहाँ पर लिख लीजिए ये 7, तो 67 4489 जो है वो 67 का square root है। क्लियर है, ठीक है। ये डिवीजन मेथड है और ये बहुत अच्छा मेथड है, मैं फिर से कह रहा हूँ, आप, अ, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में फिर भी फंस जाओगे क्योंकि वहां पर थोड़ा सा कैलकुलेशन ज़्यादा होता है, यहाँ पर इतना कैलकुलेशन नहीं होता है, ठीक है। चलिए अभी देखना, आप सीख लोगे ना, उसके बाद में आप खुद कहोगे सर बहुत कन्वीनियंट मेथड है सच में। 3481, ठीक है, 3481 का हमारे को क्या निकालना है, square root निकालना है। तो सबसे पहले इसका फॉर्मेट बनाएंगे क्योंकि फॉर्मेट बहुत जरूरी है यार, ठीक है। तो फॉर्मेट बना लेते हैं हम, ये इस टाइप से हम एक फॉर्मेट बना लेते हैं इसका, ये फॉर्मेट बना लिया और यहाँ लिख लेते हैं 3481, ठीक है। पेयर मैंने बताया आपको पेयर कहाँ से बनाने, पीछे से स्टार्ट करना है, एक पेयर तो ये बनेगा, एक पेयर ये बनेगा, क्लियर है। पीछे से हमेशा स्टार्ट करना है, ये बात ध्यान रखना है इसमें। अब हमें फोकस करना है पहले वाले पेयर को, 34 है, इस 34 को बेटा फोकस करना है। इस 34 को हम फोकस करेंगे और देखेंगे ये किसके नियरेस्ट आ रहा है, किसके square के नियरेस्ट आ रहा है। तो हम देखेंगे 5 का square सर 25 होता है और 6 का square 36 होता है। 36 तो सर ज़्यादा हो जाएगा, तो 5 का square 25 मतलब यही लेंगे, ठीक है। तो 5 लेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर 5 लेंगे, 5 का square ही आया ना, तो यहाँ पर भी 5 लिख लेते हैं, इस आंसर में तो लिखेंगे ना 5, और कितना आया 5 का square 25, ठीक है। अब देखिए 34 में से जब 25 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, तो 14 हो जाएगा। ये 14 में से 5 लेस करो कितना आएगा, 9, एंड बस 9 ही आएगा, ठीक है। 3 में से 2 1, 2 में से 2 हो जाएगा क्योंकि इसने कैरी दिया था। अब यहाँ पर क्या करते हैं हम, प्लस फाइव करेंगे, आपको पता है जो नंबर होता है उसको प्लस कर दो बस। तो 5 था यहाँ पर तो प्लस फाइव कर दिया, 5 प्लस फाइव कितना होगा हमारा, 10 होगा, यहाँ लिख लीजिए 10। अब देखिए 9 और ये नेक्स्ट वाला क्या था, 81, पूरा का पूरा पेयर हमारा यहाँ आ जाएगा, ये हमने लिख दिया। अब ये 1 0 जो था 10 था, इसको आप लिख लीजिए यहाँ पर, हाँ, और 10 के साथ में यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं, इसी वैल्यू को इस वैल्यू से मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या है, यहाँ पर जो नंबर है 981, 981 ये आए। आप फिर से यूनिट डिजिट से खेलो, क्या आ रहा है यहाँ पर, यूनिट डिजिट 1 है, मतलब यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं जिससे कि हमारा 1 आए। तो आप कहोगे सर या तो 1 हो सकता है क्योंकि 1 को 1 से मल्टीप्लाई करने पर 1 आएगा, या फिर आप कहोगे 9 इंटू नाइन हो सकता है, 9 9 जा 81 होता है। या टेबल तो आती है ना, 1 से 10 तक की टेबल आती है ना, तो बहुत ईजी है ये सच में, ठीक है। तो नाइन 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 जा एटी वन, तो जैसे ही 1 आया हिट करना चाहिए दिमाग में, नाइन नाइन जा एटी वन होता है और वन इंटू वन वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पॉसिबल 9 भी हो सकता है और यहाँ पर पॉसिबल 1 भी हो सकता है। अब तुम दिमाग लगाओ यार कि यहाँ पर अगर 1 होगा तो 1 0 1 इंटू वन अगर मैं करूंगा तो 100 के करीबन आएगा वो तो, ठीक है। हमें यहाँ पर वैल्यू 981 दी हुई है, मतलब कुल मिलाकर यहाँ पर वैल्यू क्या हो सकती है, पॉसिबल 9 हो सकती है और 9 ही होगी, ठीक है। तो 9 9 जा होगा, 1 आएगा बिल्कुल, ठीक है। तो यहाँ पर हमेशा यहाँ पर क्या होगा हमारा 9 ही होगा। तो 109 यहाँ पर जो डिजिट आई उसको यहाँ पर हम नोट करते हैं, ये लिख लिया। तो मतलब 3481 जो है वो square root है किसका, 59 का। पूरा कर लेते हैं, इंटू यहाँ पर भी लिख लेते हैं 9 और ये 981 यहाँ पर लिख लेते हैं, 981 में से 981 लेस करेंगे 0 आएगा। क्लियर है, बताओ कोई परेशानी? ठीक है, ठीक है ना। मैं इनको क्यों नहीं करके दिखा रहा हूं, क्योंकि ये देखो परफेक्ट square root नंबर है सबके सब, ये सब के सब परफेक्ट square root नंबर है, ठीक है। इसलिए हम इसको कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं, हम बस ऑब्जर्व कर रहे हैं कि हाँ यार ठीक है 1 आ रहा है, 9 आ रहा है, 9 देखेगा 9 आएगा बिल्कुल, कैलकुलेट करने की। और आप जब कैलकुलेट करोगे ना तो 981 ही आएगा, आप करके देख लो भले, ठीक है। क्लियर है, चलिए आगे बढ़े। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। तो अपने को करना है अब कौन सा वाला बताओ, 3 अपन कर चुके हैं तो इन तीनों को मैं रब कर रहा हूं अब, ठीक है, क्योंकि स्पेस नहीं है। फोर्थ वाला फिर करते हैं अपन, चलो फोर्थ वाला करते हैं। और आप भी अब ट्राई करो, बस 3 हो गए ना, अब फोर्थ वाला मेरे साथ में ट्राई करो आप, ठीक है। जब ही सीखोगे, जब आप ट्राई करोगे ना जब ही चीजें सीखोगे, ऐसे नहीं सीखोगे बस वीडियो देखने से कुछ नहीं होता है। मैं फिर से कह रहा हूं, वीडियो देखने से कुछ भी नहीं होगा। वीडियो देख के अगर आदमी सीख लेता तो आज सब होशियार होते हैं, ठीक है। तो वीडियो से कुछ नहीं होगा। तो 529 यहाँ पर 529 का पेयर बनाना है, तो मैंने आपको क्या बोला, पीछे से पेयर बनाना है। तो देखिए पीछे से जब हम पेयर बनाएंगे तो ये एक पेयर बनेगा और 5 अकेला सिंगल रह जाएगा, ठीक है। तो 5 के ऊपर भी हमने बार लगा दी, क्लियर है। चलिए अब देखिए यहाँ पर फर्स्ट पेयर कौन सा है, मतलब 5 है ओनली फर्स्ट वाला जो है, तो 5 को हमारे को नोट करना है। अब देखना है ये 5 किसके नियरेस्ट आ रहा है, तो आप कहोगे सर 5 नियरेस्ट आ रहा है 2 के स्क्वायर के, क्योंकि 2 का स्क्वायर तो हमारा 4 होता है और 3 का स्क्वायर हमारा 9 होता है, लेकिन 9 तो लेंगे नहीं, हम क्या लेंगे, 2 का स्क्वायर 4 लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लेंगे हम, 2 लेंगे, और यहाँ पर भी हम 2 लिख देंगे, जो नंबर यहाँ होता है वही नंबर लिखते हैं हम, ठीक है। अब 2 स्क्वायर मतलब 4 आएगा यहाँ पर, और देखिए जो नंबर ये होता है प्लस 2 भी वही करते हैं, जो नंबर होगा उसको ही प्लस करना है अपने को। तो 2 प्लस 2 कितना होगा हमारा, 4 होगा, ये लिख दिया हमने 4। 5 में से 4 लेस करेंगे कितना आएगा, 1 आएगा, और जो नेक्स्ट वाला पेयर होता है उसको पूरा नोट कर लेते हैं, तो 129, ठीक है, 129। अब देखिए यहाँ पर 4 है, इस 4 के साथ में मैं यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं, यही वैल्यू यहाँ पर रखने पर हमारा क्या है आंसर, 129 आया है, क्या है 129। तो लॉजिक लगाओ आप, क्या है यूनिट डिजिट से खेलो, यहाँ पर यूनिट डिजिट क्या है 9 है, मतलब यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखो जिससे कि 9 बन जाए। तो आप कहोगे सर एक पॉसिबल वैल्यू तो है 3, क्योंकि यहाँ पर 3 और यहाँ पर 3 करके 9 बन जाएगा, और एक पॉसिबल वैल्यू है सर 7, और एक पॉसिबल है 7, क्योंकि हमें पता है 7 इंटू सेवन सर 49 होता है, तो यहाँ पर यूनिट डिजिट हमारा 9 आएगा, ठीक है। अब खुद लॉजिक लगाओ यार, 7 जाएंगे तो 7 तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, 3 जाएगा क्योंकि 129 ही तो है, और 4 3 जा कितना होता है 12, मतलब 120 के समथिंग जाएगा ये करीबन, ठीक है। तो ये 3, नहीं तो आपको अगर ऐसे प्रॉब्लम हो ना ऑब्जर्व करने में तो आप करके देख लो, पहले 3 रख के देख लो, यहाँ पर 43, यहाँ 3 होगा तो यहाँ पर भी 3 होगा, सेम होगी ये दोनों डिजिट, और इनको करके देख लो तो 129 आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा है तो फिर 7 को चेक कर लो कि 4 फिर 7 और यहाँ पर भी 7 रखो और फिर इसको भी चेक कर लो, जो आ रहा है वो ठीक है। तो हमारा यहाँ पर 3 में बैठेगा, ये 3 में आ रहा है तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है 3, जो डिजिट यहाँ पर लिखते हैं वो डिजिट हम आंसर में लिखते हैं, ठीक है। और 43 को जब हमने 3 से मल्टीप्लाई किया तो क्या आ रहा है हमारा 129 0 आ रहा है। बताओ कोई परेशानी? ठीक है, कितना आसान है, है ना, बहुत आसान है सच में, और लेस टाइम कंज्यूमिंग मेथड है ये, ठीक है। प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में तो आपको टाइम लगेगा, बहुत टाइम लगता है वहां पर, यहां इतना टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। चलिए फिफ्थ वाला पार्ट करते हैं। फिफ्थ वाला पार्ट है हमारा 3249। क्या है 3249, लिख लेते हैं 3249। ये लीजिए फॉर्मेट बना दिया।
बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बनी है आपकी, क्या बात है। थ्री टू फोर नाइन, ठीक है। पेयर बनाते हैं, कहाँ से बनाएंगे, पीछे से। तो ये लीजिए, ये एक पेयर बन गया और ये एक पेयर बन गया, ठीक है। चलिए अब थर्टी टू फर्स्ट वाला पेयर हम फोकस करेंगे थर्टी टू को। देखिए फर्स्ट वाला पेयर क्या है, थर्टी टू। थर्टी टू किसके नियरेस्ट है, तो आप होगे सर फाइव के स्क्वायर और सिक्स के स्क्वायर के बीच में आता है थर्टी टू। फाइव का स्क्वायर हमारा ट्वेंटी फाइव होता है, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होता है, लेकिन थर्टी सिक्स तो ले नहीं पाएंगे, हम क्या लेंगे, ट्वेंटी फाइव को लेंगे, ठीक है। तो फाइव का स्क्वायर लिया हमने, और जो नंबर लिखते हैं यहाँ पर आंसर में भी वही लिखते हैं फाइव। तो फाइव का स्क्वायर लिया, फाइव का स्क्वायर क्या लिया हमने ट्वेंटी फाइव। थर्टी टू में से ट्वेंटी फाइव लेस करेंगे तो कितना आएगा बताओ, सेवन आएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो नंबर है फाइव जो है, इसी को ही हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं। तो फाइव प्लस फाइव कितना होगा हमारा, टेन होगा, तो हम टेन नोट कर लेते हैं। क्लियर है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट वाला जो पेयर है फोर्टी नाइन, ये पूरा एज इट इज हम यहाँ पर नोट करेंगे, पूरा पेयर आना चाहिए। मैं फिर से कह रहा हूँ इस चीज़ को ध्यान रखना, ओनली फोर मत नोट कर लेना, यहाँ पर पूरा पेयर आएगा फोर्टी नाइन, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए टेन है, इस टेन को आप रखिए साइड में, और आप देखिए यहाँ पर टेन के साथ में मैं यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखूँ तो यही वाली वैल्यू यहाँ पर रखने पर हमारा क्या है आंसर, यहाँ पर जो सेवन फोर्टी नाइन दिया हुआ है ये आ जाए। तो हम सेवन फोर्टी नाइन को क्यों फोकस करेंगे, हम तो किसको करेंगे, यूनिट डिजिट को फोकस करेंगे। तो नाइन कब आएगा यहाँ पर, इन दोनों को कौन सी वैल्यू, यहाँ पर कौन सी वैल्यू रखूँ जिससे कि हमारा क्या आ जाए, नाइन आ जाए यूनिट डिजिट। तो आप कहोगे सर एक तो आप थ्री रख लो और सर एक आप सेवन रख लो, क्योंकि सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है, वहाँ पर भी नाइन यूनिट डिजिट होता है, थ्री थ्री जा नाइन होता है, यहाँ पर भी यूनिट डिजिट नाइन होता है, ठीक है। अब यहाँ तो आप one zero three into three करके देख लो, या फिर आप वन जीरो के साथ में अगर सेवन रखोगे तो सेवन इंटू सेवन ये करोगे तो आएगा, ठीक है। लेकिन मैं बताता हूँ क्या आएगा यहाँ पर, सेवन आएगा, क्योंकि सेवन से ही तो होगा, सेवन फोर्टी नाइन बनेगा, ठीक है। थ्री से मल्टीप्लाई करने पे तो थ्री हंड्रेड के नियरेस्ट जाएगा, सेवन हंड्रेड के नियरेस्ट कहाँ से चल जाएगा, वन जीरो थ्री को जब थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री हंड्रेड के नियरेस्ट जाएगा, अगर कैलकुलेशन आती है थोड़ी बहुत भी। कहाँ सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन के पास जाएगा, नहीं जाएगा ना, सेवन से मल्टीप्लाई करने पर बिल्कुल नियरेस्ट जाएगा इसके, तो सेवन आएगा यहाँ पर, ठीक है। आप करके देख लेना, तो सेवन से, और यहाँ पर भी हमें सेवन लिखना है, ठीक है। सेवन फोर्टी नाइन हम पूरा लिख लेते हैं, यहाँ पर नोट कर लेते हैं। सेवन फोर्टी नाइन में से सेवन फोर्टी नाइन लेस करेंगे, जीरो आएगा, ठीक है। चलिए तो फिफ्थ पार्ट भी हमारा कंप्लीट हो गया है। चलिए तो सिक्स वाला पार्ट करें। ये देखिए सिक्स वाला पार्ट, ये सिक्स वाला पार्ट है हमारा वन थ्री सिक्स नाइन, पूरा करेंगे हम इस वाली वीडियो के अंदर, पूरा ये पार्ट करेंगे, ठीक है। आप कर रहे हो ना साथ में वन थ्री सिक्स नाइन। और मुझे एक बात बताओ यार, बिल्कुल बोरियत तो फील नहीं हो रही है ना, मतलब मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है?
ठीक है, मैं चाह रहा हूँ कि यार एक बार में सेट कर दूँ इस मेथड को तुम्हारे दिमाग के अंदर, बिल्कुल भी तुम्हारे को इतनी प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, इतने दिन से तुम परेशान हो कि यार 6.4 एक्सरसाइज बहुत टफ लग रही है, बिल्कुल भी नहीं है, आज के बाद नहीं लगेगी एक्सरसाइज टफ। ठीक है, तो 1369 जो है पीछे से पेयर स्टार्ट करेंगे हम बनाना, तो हमने बनाया पेयर, ये लीजिए और ये लीजिए, बन गया पेयर। अब ये 13 है, 13 को फोकस करेंगे, फर्स्ट पेयर 13 था, 13 को फोकस करेंगे, देखेंगे किसके नियरेस्ट है, तो आप कहोगे सर 3 का स्क्वायर के नियरेस्ट है, 3 का स्क्वायर 9 होता है और 4 का स्क्वायर 16 होता है, तो 4 का स्क्वायर तो लेंगे नहीं, 3 का स्क्वायर ही लेंगे सर 9। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है यार, बहुत अच्छा, समझ गए आप तो बहुत अच्छे से। ठीक है, तो 3 का स्क्वायर क्या आएगा हमारा 9 आएगा, तो 3 जो नंबर यहाँ पर लेते हैं वही नंबर हम आंसर में लिखते हैं 3। और ये, ये पूरा नहीं करा था अपन ने, ये डिजिट जो थी ना, देखो ये 5 तो लिख दिया था, यहाँ पर ये जो डिजिट आई थी हमारी 7, इसको भी तो लिखना है, क्या इतनी जल्दबाजी कर रहे हो। ठीक है, तो 57, 3 2 4 9 का जो square root आया था वो क्या आया था हमारा 57। क्लियर है, याद दिला दिया करो यार अगर ऐसी गलती हो तो। चलो अब यहाँ पर देखो, ये हमने 3 का स्क्वायर करा 9, तो यहाँ पर हम क्या नोट करेंगे, 9 नोट करेंगे। और मैंने आपको बताया था जो नंबर यहीं पे होता है उसको ही प्लस करना होता है आपको 3, जो नंबर 3 है यहीं पे 3 करोगे ऐड, तो 3 3 कितना होता है हमारा 6 होता है। अब 13 में से 9 लेस करो तो कितना आएगा, 13 में से 9 लेस करेंगे 4 आएगा, आएगा ना 4। चलिए तो 13 में से 9 4, ठीक है। और यहां पर जो 69 है इस पूरे पेयर को आप यहां पर नोट कर लो, क्या कर लो, पूरे पेयर को आप यहां पर नोट कर लो, तो 469 आ गया। अब 6 के साथ में, 6 के साथ में मैं यहां पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं, मतलब 6 के नियरेस्ट यहां पर कौन सी वैल्यू रखूं, इसी वैल्यू को मल्टीप्लाई करने पर, यहां पर इसी वैल्यू को मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या है 469 आए। फिर से फोकस करेंगे यूनिट डिजिट पे, यहाँ पर यूनिट डिजिट क्या है 9 है, मतलब आप खुद देखो यार यूनिट डिजिट अगर 9 है तो यहाँ पर कौन सी वैल्यूज पॉसिबल है बताओ, तो ये एक तो है 3, कितनी बार कर लिए 9 वाले यूनिट डिजिट के, तो देखो यहाँ पर 9 था, यहाँ पर भी 9 था, ठीक है, 3 और एक पॉसिबल है 7, 3 का square 3 into three nine होता है, 7 इंटू सेवन नाइन होता है, तो यहाँ पर या तो पॉसिबल 3 है या फिर 7। अब तुम दिमाग लगाओ, अगर मैं 3 से मल्टीप्लाई करूंगा तो कहाँ पे जाऊंगा, मैं तो 180 का समथिंग के पास में जाऊंगा, 180 200 के नियरेस्ट जाऊंगा, ठीक है। और अगर नहीं हो रहा है तो आप करके देख लो 63, अगर आप 3 ले रहे हो तो मतलब करो 63 इंटू थ्री जो भी आ रहा है आपका आंसर, और 67 इंटू सेवन जो भी आ रहा है आंसर, मेरे हिसाब से तो 469 आएगा 67 इंटू सेवन करने पर, ठीक है। तो कि क्या करने पर आया, 7 करने पर आया, तो 7 से मल्टीप्लाई करने पर, तो 7 से मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा हमारा 469, 469 माइनस 469 0। तो थोड़ा स्मार्ट अप्रोच भी तो लगाओ, ऐसा थोड़ी ना है कि हर क्वेश्चन को आप पूरा कैलकुलेट करके देखो, नहीं, इतना टाइम नहीं मिलता एग्जाम में अपने को, ठीक है। तो थोड़ी स्मार्ट अप्रोच लगाओ कि हाँ यार 3 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 63 इंटू थ्री तो बिल्कुल कम जाएगा, 180 समथिंग 200 समथिंग जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर तो 469 चाहिए, तो बिल्कुल सही बात है यार, 7 से मल्टीप्लाई करने पर ये आएगा ये तो, ठीक है, तो ऐसे स्मार्ट अप्रोच आपको लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पर क्या आई डिजिट अपनी सेवन आई, तो मतलब जो वन थ्री सिक्स नाइन है वो square root किसका है, square किसका है, थर्टी सेवन का है। तो वन थ्री सिक्स नाइन का square root क्या निकला हमारा, थर्टी सेवन। अब यहाँ पर देखो एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पर आप माइनस माइनस भी लगाते हुए चलो, जैसे कि थर्टीन में से नाइन माइनस कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर माइनस लगा लो, यहाँ पर थर्टी टू में से ट्वेंटी फाइव माइनस करा माइनस लगाओ, फाइव में से फोर माइनस करा माइनस, ठीक है, ये रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा। जब भी आप एग्जाम में करोगे तो एक रिप्रेजेंट, क्योंकि टीचर को क्या पता रहेगा कि यहाँ पर क्या किया तुमने, ठीक है, तो इसलिए आप माइनस लगा लेना यहाँ पर, ठीक है। चलो तो सिक्स वाला पार्ट हो गया। सिक्स के बाद में हमारा सेवन्थ पार्ट है, तो सेवन्थ पार्ट भी हम कर लेते हैं। तो ये लीजिए, हम इसे हटा देते हैं, तो सेवन्थ पार्ट करते हैं हम। सेवन्थ पार्ट क्या है हमारे पास में, फाइव सेवन सेवन सिक्स, क्या है फाइव सेवन सेवन सिक्स। तो पहले फॉर्मेट, पहले क्या है फॉर्मेट, फॉर्मेट बनाओ पहले। तो ये लीजिए, हमने फॉर्मेट बना लिया प्यारा सा फाइव सेवन सेवन सिक्स। पेयर बनाएंगे आप पीछे से, ठीक है। तो ये लीजिए एक पेयर बना और ये एक पेयर बना। पहला पेयर उठाएंगे, पहला पेयर क्या है फिफ्टी सेवन है, फिफ्टी सेवन को उठा लो और देखो किसके नियरेस्ट है, बताओ किसके नियरेस्ट है फिफ्टीन सेवन। तो आप कहोगे सर सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है, एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, फोर्टी नाइन आ रहा है बिल्कुल। सेवन का square क्या आता है फोर्टी नाइन आता है, तो सेवन के नियरेस्ट है सर, सेवन के square के नियरेस्ट है, तो सेवन लेंगे, बिल्कुल सही है, ठीक है, बिल्कुल सही खेल रहे हो तुम। तो सेवन का square फोर्टी नाइन लिया। जो नंबर यहाँ पर नोट करते हैं वही नंबर यहाँ पर नोट करते हैं, तो ये लिख लिया सेवन। सेवन का square क्या आया फोर्टी नाइन, तो यहाँ पर लिख लीजिए फोर्टी नाइन। फिफ्टी सेवन में से जब फोर्टी नाइन लेस करेंगे, देखिए माइनस लगा देता हूँ मैं यहाँ पर, फिफ्टी सेवन में से फोर्टी नाइन लेस करेंगे कितना आएगा, एट आएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो नंबर होता है इसी नंबर को हम क्या करते हैं, प्लस करते हैं सेवन, तो ये लीजिए प्लस सेवन कर दिया। सेवन सेवन कितना होता है बताओ, फोर्टीन होता है, ये लीजिए फोर्टीन लिख दिया। अब ये जो नंबर आया फोर्टीन, अब मैं थोड़ा सा फास्ट चल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो नंबर आया फोर्टीन, ये फोर्टीन लिखा मैंने, फोर्टीन के साथ में मैं यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखूँ, इसी वैल्यू को यहाँ पर मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या है, क्या है बताओ, यहाँ पर क्या है एट नहीं आना चाहिए, सेवेंटी सिक्स तो अपन ने नोट ही नहीं किया, तो ये सेवन सिक्स भी नोट करो, पूरा पेयर आएगा ना, तो ये सेवेंटी सिक्स, तो क्या है हमारा एट सेवेंटी सिक्स आए, ठीक है, पेयर पूरा नोट होगा तो एट सेवेंटी सिक्स आए। अब हम पूरा क्या एट सेवेंटी सिक्स को फोकस करेंगे, नहीं, हम किसको करेंगे, ओनली यूनिट डिजिट को। यूनिट डिजिट क्या है हमारी, यूनिट डिजिट है हमारी सिक्स। तो यहाँ पर किन वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करने पर यूनिट डिजिट हमारी सिक्स आएगी बताओ। तो आप कहोगे सर एक तो होता है फोर फोर या सिक्सटीन, मैंने कहा बिल्कुल सही है यार, है ना, एक तो फोर फोर या सिक्सटीन हो सकता है, ठीक है, यहाँ पर फोर हो सकता है, पॉसिबल वैल्यूज़ है, फोर हो सकता है, और एक हो सकता है सर सिक्स, सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स, फोर फोर या सिक्सटीन, यहाँ पर यूनिट डिजिट सिक्सटीन सिक्स आ रही है, सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स, यहाँ पर यूनिट डिजिट सिक्स आ रही है। मैंने कहा बिल्कुल सही है यार, ठीक है। अब आप क्या रखो, यहाँ पर फोर रखोगे या सिक्स रखोगे, थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा है, लेकिन आप क्यों कंफ्यूज हो रहे हो? देखो फोर अगर रखोगे तो किसके करीबन जाएगा, फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड समथिंग के करीबन जा रहा है, ठीक है, सिक्स रखने पे जाएगा बिल्कुल। लेकिन चलो अगर आप कंफ्यूज हो ना ज़्यादा तो आप करके देख लो, वन फोर, ठीक है, और यहाँ पर जब मैं फोर रखूँगा और यहाँ पर भी मेरा फोर होएगा तो आप करके देख लो। ऐसे ही वन फोर, मुझे तो देखो सिक्स लग रहा है, बिल्कुल सिंपल सी बात है, ठीक है। तो वन फोर और देखो सिक्स रखोगे और यहाँ पर भी सिक्स रखोगे तो मल्टीप्लाई करोगे तो यही नंबर आएगा एट सेवेंटी सिक्स, ठीक है। तो सिक्स नंबर रखने पर आएगा हमारा, तो हमने यहाँ पर रखा सिक्स। करके देखो क्या एक बार, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन और ये सेवनटीन और फोर वन जा फोर फाइव, क्या आ रहा है फाइव सेवेंटी सिक्स। यहाँ पर देखो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स फोर जा सिक्स फोर जा कितना होता है twenty four, twenty four plus three twenty seven, six one जा सिक्स, सिक्स सेवन एट, एट सेवेंटी सिक्स आ रहा है एट सेवेंटी सिक्स। यहाँ पर भी देखो एट सेवेंटी सिक्स, तो क्या रखने पर आया, सिक्स रखने पर आया ना, तो सिक्स को मल्टीप्लाई करने पर आया हमारा एट सेवेंटी सिक्स। तो जब आप थोड़ा सा आ, आपको ऐसा लगे कि यार थोड़ा सा कंफ्यूजन है तो आप करके देख लो। तो 876, 876 में से 876 लेस करेंगे जीरो, तो क्या रखने पर, कौन सी डिजिट रखने पर आई थी, सिक्स यूनिट डिजिट रखने पर आई थी, तो सिक्स आपको यहाँ पर रखना है। तो 5776 का जो square root होगा वो क्या होगा हमारा 76 होगा। क्लियर है बात? हाँ, चलिए आगे बढ़े। तो सेवेंथ हमारा पार्ट हो गया, अब चलिए एट्थ पे करते हैं अटैक। तो एट्थ पार्ट है हमारा सेवन नाइन टू वन। अब बताओ मुझे एक बात बताओ, कमेंट करके मेरे को जरूर बताना कि कैसा है ये वाला मेथड। हाँ अब बताओ, जो तुम्हारे को शुरू में लग रहा था कि यार ये तो बहुत टफ है, अब तुम्हें कैसा लग रहा है बताओ। तो सेवन नाइन टू वन है, तो सेवन नाइन टू वन में हम क्या करेंगे, पीछे से पेयर बनाएंगे। तो पीछे से जब हमने पेयर बनाया, ये लीजिए एक पेयर और फिर ये लीजिए एक पेयर, बन गया पेयर। और, और क्या करेंगे यहाँ पर बताइए, तो यहाँ पर हम करेंगे 79 को फोकस करेंगे। फर्स्ट पेयर 79 है ना, तो फर्स्ट पेयर को ही तो फोकस करते हैं, तो ये 79 को फोकस करेंगे। किसके नियरेस्ट जा रहा है, किसके स्क्वायर के नियरेस्ट जा रहा है बताओ। तो ये जा रहा है सर एट एट या सिक्सटी फोर होता है। देखो स्क्वायर देखो टेन तक तो याद होने चाहिए ना तुम्हारे, हाँ अगर स्क्वायर एंड square root अगर चैप्टर कर रहे हो तो टेन तक तो स्क्वायर याद होने चाहिए, ठीक है। तो एट एट जा सिक्सटी फोर होता है सर, और नाइन नाइन जा एट्टी वन होता है। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, बट सर नाइन नाइन जा एटी वन तो ज़्यादा हो जाएगा, तो हम एट एट जा सिक्सटी फोर लेंगे। मैंने कहा बिल्कुल सही है, ठीक है, मतलब तुम्हारे को सब चीज़ें आ रही है। तो एट एट जा सिक्सटी फोर हम लेंगे यहाँ पर, ठीक है, एट का स्क्वायर लेंगे हम सिक्सटी फोर, क्योंकि नाइन का स्क्वायर ज़्यादा जाएगा। तो सिक्सटी फोर हमने यहाँ पर ले लिया और एट लिया ना, तो यहाँ पर हम आंसर में लिख लेंगे एट, ठीक है। अब जो नंबर लेते हैं यहीं पे वही नंबर प्लस प्लस करते हैं। देखिए यहाँ पर पहले तो माइनस कर लो, 79 में से फोर, सिक्सटी फोर अगर लेस करेंगे तो नाइन में से फोर लेस करेंगे हमारा फाइव आएगा, और सेवन में से सिक्स लेस करेंगे फिफ्टीन आएगा।
क्लियर है? और यहाँ पर देखिए एट और एट हम इसको ऐड कर लेते हैं सिक्सटीन। अब यहाँ पर देखिए ये टू वन जो था, इस पूरे को आपको नोट करना है, पूरा पेयर आएगा ना, तो पूरा पेयर नोट कर लो ट्वेंटी वन, पेयर को लेना है पूरे को। तो ये देखिए ये 16 जो था, इस 16 को आप यहाँ पर लिखिए। अब 16 के साथ में मैं यहाँ पर बेटा कौन सी ऐसी वैल्यू रूँ कि इसी वैल्यू को यहाँ पर मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या आए answer, five one five two one, one five two one आए। अब बताओ, मतलब यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यूज रखूं, उसी वैल्यू से मल्टीप्लाई करने पर हमारा आंसर क्या है, वन फाइव टू वन आए। बताओ, तो यहाँ पर हम किसको फोकस करेंगे, ओनली यूनिट डिजिट को। तो यूनिट डिजिट क्या है हमारी, यूनिट डिजिट है हमारी वन। तो वन को फोकस करो, कैसे आएगी यहाँ पर वन, देखो या तो यहाँ पर हमारा वन होगा, क्योंकि वन और वन होगा जब भी तो यहाँ पर यूनिट डिजिट वन आएगी मल्टीप्लाई करने में, या फिर हमारा सर नाइन होगा, क्योंकि नाइन इंटू नाइन क्या होता है हमारा एटी वन होता है, और एटी वन की यूनिट डिजिट हमारी वन होती है। तो यहाँ पर पॉसिबल या तो नाइन होगा, मतलब यहाँ पर भी नाइन, यहाँ पर भी नाइन, जब भी तो वन आएगा यूनिट डिजिट, या फिर पॉसिबल हमारा वन होगा, यहाँ पर भी वन, यहाँ पर भी वन। अब तुम खुद दिमाग लगाओ यार, यहाँ पर अगर मैं वन लिखूंगा तो 161 को जब वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो 161 ही आएगा, हमें तो चाहिए 1521, तो मतलब क्या आएगा यहाँ पर, यहाँ पर आएगा नाइन। क्लियर है? तो 169 को जब 9 से मल्टीप्लाई करोगे तो हमारा क्या आएगा 1521। आप करके देख लेना कैलकुलेशन, यही आएगा। तो 9 से मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या आया, क्या आया बताइए, 1521। ये यहाँ पर हमको जीरो लिखना है, यहाँ पर माइनस किया तो क्या आया, जीरो आया। तो यहाँ पर क्या डिजिट रखी हमने, नाइन रखी। इसका मतलब है कि 7921 जो था हमारा, ये किसका square root था हमारा, 89 का। क्लियर है? ठीक है, तो 7921 जो square root है, 7921 का square root जो होगा वो क्या होगा हमारा, 81 होगा। अब देखिए यहाँ पर नाइन्थ वाला पार्ट भी कर देते हैं, तो नाइन्थ वाला पार्ट है हमारे पास में 576। क्या है, 576। नोट कर लेते हैं पूरा, ये लीजिए 576। अब देखिए यहाँ पर 576 पीछे से पेयर बनाना है, मैं फिर से कह रहा हूँ, पीछे से एक पेयर बनाया तो ये दो का एक पेयर बन गया, और ये सिंगल डिजिट रह गई तो इस सिंगल डिजिट पे भी हमने बार लगा दी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट वाला पेयर है ये क्या है, फाइव है, तो मैंने फाइव लिखा। ठीक है, फर्स्ट है ना ये वाला, तो ये मैंने फाइव ले लिया। अब फाइव को हमारे को फोकस करना है और फाइव को देखना है किसके नियरेस्ट है, किसके स्क्वायर के नियरेस्ट है। तो आप देखोगे सर टू का स्क्वायर के नियरेस्ट है और थ्री का स्क्वायर तो नाइन होगा, ज़्यादा हो जाएगा, टू के स्क्वायर के नियरेस्ट है, टू का स्क्वायर हमारा फोर होता है सर। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, तो टू ले लेंगे हम, लेंगे ना टू, है ना, और जो नंबर यहाँ पर लेते हैं वही नंबर यहाँ पर लिखते हैं। तो टू का स्क्वायर ले लिया और प्लस टू भी हम करने, और टू प्लस टू क्या करेंगे, फोर आएगा। और यहाँ पर क्या आया, टू का स्क्वायर फोर आया। फाइव में से जब फोर लेस करेंगे कितना आएगा हमारा, वन आएगा। और ये जो सेवेंटी सिक्स है ये पूरा पूरा पेयर हमारा यहाँ नोट हो जाएगा। होगा या नहीं होगा, ऐसा ही कर रहे हैं ना, तो ये हमने नोट कर लिया। अब मुझे बताइए यहाँ पर फोर के साथ में ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं यहाँ पर, इसी वैल्यू को इसी वैल्यू से मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या है आंसर, 176 आए। तो किस पे फोकस करेंगे, 176 पे नहीं करेंगे, ओनली यूनिट डिजिट पे करेंगे।
क्योंकि हम क्या है, हम इंटेलिजेंट नहीं है, हम स्मार्ट है, इसलिए हम यहाँ पर स्मार्ट अप्रोच लगा रहे हैं। नहीं तो स्टूडेंट क्या करेंगे, स्टूडेंट करेंगे, सोचेंगे पहले तो 176 यार 3 से करेंगे, 4 से करेंगे, 5 से करेंगे, नहीं, हम स्मार्ट हैं, हम तो स्मार्ट अप्रोच लगा के फास्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर 6 यूनिट डिजिट आ रही है ना, तो यहाँ पर क्या मल्टीप्लाई करें बताओ, यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यूज रखें जिससे कि हमारा यूनिट डिजिट 6 बन जाए। तो आप कहोगे सर यहाँ पर एक तो हम रख सकते हैं 4, क्योंकि 4 इंटू फोर क्या होता है, 16 होता है, तो 6 होता है यूनिट डिजिट, और एक रख सकते हैं सर 6, 6 इंटू सिक्स थर्टी सिक्स होता है। अब हमें देखना है कि किससे जाएगा, तो 4, अगर मैं यहाँ पर 4 रखता हूँ, 4, और यहाँ पर अगर मैं 4 रखता हूँ तो यहाँ पर भी हमारा 4 ही होगा, ठीक है। करके देख लो एक बार, और फिर 6 करके देख लेना, तो 4 4 जा 16 और 4 4 जा 16 और एक 17, तो 176 आ रहा है बिल्कुल, तो 4 से करने पर ही आ रहा है, ज़रूरत ही नहीं है आपको, ठीक है। तो 4 से करने पर, 6 से करने की ज़रूरत ही नहीं है, तो 4 से करने पर आ गया, तो यहाँ पर क्या होगा हमारा 4 होगा, मतलब इसको 4 से मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या आ रहा है 176। तो कौन सी यूनिट, कौन सी डिजिट ली थी हमने यहाँ पर, 4 ली थी, तो ये क्या है 4। तो 576 का जो square root होगा वो क्या होगा हमारा 24। क्लियर है। तो नाइन्थ वाला पार्ट भी हो गया हमारा, ठीक है। अब मैं इसे रब कर दूं, टेंथ की ओर चले, ठीक है। तो प्लीज़ यार मुझे कमेंट करके बताओ कि मज़ा आ रहा है या नहीं आ रहा है सच में। जो तुम्हें इसमें डर लग रहा था डिवीज़न मेथड के अंदर, वो डर मैंने ख़त्म किया या नहीं किया, ये मुझे करके बताओ बस एक बार, ठीक है। चलिए, तो <coughs> नाइन्थ वाला पार्ट हो चुका है हमारा और टेंथ वाला पार्ट हम करेंगे, ठीक है। तो टेंथ वाला पार्ट है 1024, और मैक्सिमम शेयर करो यार, जितना हो सके ना यार, हेल्प हो सके ना, बस वैसा काम करो, ठीक है। तो 1024, 1024 है तो हम पीछे से क्या बनाएंगे, पेयर बनाएंगे। तो ये लीजिए पेयर बन गया, फिर ये देखिए ये एक पेयर बन गया। फर्स्ट वाला पेयर उठाएंगे, फर्स्ट वाला पेयर क्या है, 10 है, तो मैंने ये 10 को उठा लिया, ये रख लिया मैंने 10 को। अब मैं देखूंगा ये 10 किसके स्क्वायर के नियरेस्ट है, तो आप कहोगे सर 3 का स्क्वायर तो 9 होता है और 4 का स्क्वायर 16 होता है, बट 16 पे जाने का कोई मतलब नहीं है, 16 10 से ज़्यादा है, तो मैं बिल्कुल कहूँगा बिल्कुल सही कह रहे हो आप, 3 का स्क्वायर ही लेंगे 9, ठीक है, कम जाएंगे हम। तो 3 का स्क्वायर लिया हमने 3, और यहाँ पर भी हम 3 लिखेंगे। 3 का स्क्वायर क्या आया 9, 10 में से जब 9 लेस करेंगे कितना आएगा, 1 आएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो नंबर होता है उसी नंबर को हम ऐड करते हैं, मतलब प्लस थ्री करेंगे तो थ्री प्लस थ्री करेंगे तो कितना आएगा, 6 आएगा, आएगा या नहीं आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर 1 आया, अब ये 2 4 जो ये एक पेयर है, है ना, 24 का एक पेयर है, इस 24 को हम पूरे को यहाँ पर नोट कर लेंगे। हमेशा पेयर को नोट करना है, ये बात ध्यान रखना। 24 को हमने नोट कर लिया। अब यहाँ पर क्या था हमारा, 6 था, इस 6 के साथ में मैं यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यूज रखूँ कि इसी वैल्यूज को यहाँ पर मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या है, 124 आए।
क्लियर है? ऐसा ही करते हैं, ठीक है। तो बताओ भाई क्या आएगा यहाँ पर यूनिट डिजिट, तो हम यूनिट डिजिट पे फोकस करेंगे। यूनिट डिजिट यहाँ पर क्या है, फोर है, मतलब यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यूज रखूँ जिससे कि हमारा फोर आए। तो आप कहोगे सर अब तो हमें आ गया बस खेलना, फटाफट लिखो सर जैसा हम कहते हैं, ठीक है, ऐसा ही बोलोगे ना, फटाफट लिखो जैसा हम कहते हैं। यहाँ लिखो टू, एक तो टू के स्क्वायर करने पर फोर आएगा, और एक लिखो सर एट, एट का स्क्वायर करने पर आएगा, एट इंटू एट जब हम करेंगे सिक्सटी फोर आएगा, तो फोर यूनिट डिजिट आएगा, टू इंटू टू करेंगे जब फोर आएगा यूनिट डिजिट। अब सर और आ गया हमारे को करना। अब मैं अगर आपसे पूछूँगा कि यहाँ पर क्या आएगा बताओ, टू या एट में से कौन आएगा? अरे सर एट करेंगे तो बहुत ज़्यादा चल जाएगा ये तो, टू ही करेंगे सर, वन ट्वेंटी फोर ही तो है, तो छोटा नंबर है तो सर टू ही करेंगे। मैं कहूँगा बिल्कुल सही है यार, तुम तो होशियार बन गए सच में, चीज़ें तुम्हारे को आने लग गई हर चीज़, ठीक है। तो टू करने पर आएगा, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे भैया। तो वन ट्वेंटी फोर, टू को मल्टीप्लाई करने पर हमारा वन ट्वेंटी। ये चीज़ होती है ऑब्जर्वेशन, और ये चीज़ तुम्हारे अंदर आएगी प्रैक्टिस पे। जब तुम ये पूरे के पूरे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लोगे ना, चीज़ें ऐसी सेट हो जाएगी दिमाग के अंदर, कभी जिंदगी में नहीं भूलोगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में, ठीक है। तो वन ट्वेंटी फोर हो गया, और वन ट्वेंटी फोर में से वन ट्वेंटी फोर लेस करेंगे जीरो आएगा। क्या डिजिट ली थी हमने, टू ली थी, यहां पर लिखेंगे टू। तो वन जीरो टू फोर जो है वो किसका square root है हमारा, थर्टी टू का है। क्लियर है, यस और नो जल्दी से बताओ, ठीक है। चलिए तो टेंथ वाला पार्ट हो गया, इलेवेंथ की ओर चले, चलो आ जाओ, इलेवेंथ को भी आ जाओ भाई, इसको भी हम करते हैं अभी सेट। तो थ्री वन थ्री सिक्स, ठीक है, तो ये है हमारे पास में थ्री वन थ्री सिक्स, ठीक है। खुशी खुशी मैथ्स को पढ़ो, मेरा कहना यही है कि कभी भी प्रेशराइज मत हो, कभी भी पढ़ते टाइम प्रेशर मत लो, ठीक है। ऐसा नहीं है यार ये मेथड कैसा हो रहा है यार, इससे तो अच्छा वो वाला मेथड था, अरे यार चीज़ें तो सब सीखो ना तुम, जभी तो मज़ा आएगा, ठीक है। तो थ्री वन थ्री सिक्स है, मैथ्स को पजल समझो बस और सॉल्व करने की कोशिश करो हर चीज़ को, ठीक है। तो यहाँ पर देखो थ्री वन थ्री सिक्स है, तो आप क्या करोगे, पीछे से पेयर बनाओगे, तो हमने पेयर बनाया, ये लीजिए एक पेयर बनाया और ये लीजिए एक पेयर बन गया, ठीक है। फर्स्ट वाला पेयर क्या है, थर्टी वन है, थर्टी वन को आप रखो यहाँ पर। अब थर्टी वन को चेक करो यहाँ पर कि ये किसके नियरेस्ट है, किसके स्क्वायर के नियरेस्ट है। तो आप कहोगे सर थर्टी वन तो है हमारा फाइव स्क्वायर नियरेस्ट, फाइव का स्क्वायर होता है सर ट्वेंटी फाइव और सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होगा, तो सिक्स तो लेंगे नहीं सर, फाइव ही लेंगे। बिल्कुल सही है यार, तुम बहुत सही खेल रहे हो, मेरे से भी तुम तो बहुत ज़्यादा मतलब ऊपर चल गए मेरे से भी, ठीक है। तो फाइव का स्क्वायर क्या हो गया हमारा ट्वेंटी फाइव, और उम्मीद करता हूँ कि तुम बहुत ही आगे जाकर बहुत कुछ करो, ठीक है। तो फाइव का स्क्वायर क्या हो गया हमारा ट्वेंटी फाइव हो गया, ठीक है। तो फाइव का स्क्वायर हमारा ट्वेंटी फाइव, ये जो नंबर होता है वही हम यहाँ पर लिखते हैं, ठीक है। और प्लस फाइव तो करेंगे, आपको पता है, रट गया होगा आप तो कि भाई अब तो ये ऐसा करना ही है। अब यहाँ पर लिखेंगे हम 25, रट लिया होगा तुमने ये चीज़ भी। 31 में से 25 लेस करना है सर सिक्स आएगा, मैंने कहा बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर सर फाइव प्लस फाइव करना है तो टेन आएगा, बिल्कुल सही है। और ये 36 जो सर पेयर है ना, इसको हम यहाँ पर नोट करेंगे, मैंने कहा बिल्कुल सही है, सही चल रहे हो बिल्कुल तुम, ठीक है, अब यहाँ पर क्या है हमारे पास में टेन है, मैं टेन नोट करूंगा और टेन के साथ में यहाँ पर ऐसी कौन सी डिजिट रखूं, यही डिजिट यहाँ पर मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या है सिक्स थर्टी सिक्स आए। फिर आप कहोगे सर सिक्स थर्टी सिक्स को नहीं करेंगे हम तो, हम तो यूनिट डिजिट को फोकस करेंगे क्योंकि हमने यही सीखा है। मैंने कहा बिल्कुल सही सीखा है तुमने, जहां सर भी सीखा है। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिक्स को क्या करेंगे, फोकस करेंगे। सिक्स यूनिट डिजिट है, सिक्स को ही फोकस करेंगे। तो यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यूज रखूं, यहाँ पर और यहाँ पर दोनों वैल्यू सेम होगी, जिससे कि हमारा यूनिट डिजिट क्या आ जाए, सिक्स आ जाए मल्टीप्लाई करने पर। तो आप कहोगे सर रखिए जैसा हम बोले, मैं कहूँगा बिल्कुल बोलिए। आप कहोगे सर एक तो फोर रखिए, मैंने कहा लीजिए फोर रख दिया। और आप कहोगे सर एक सिक्स रखिए, मैंने कहा लीजिए सिक्स रख दिया, क्योंकि आपको पता है फोर इंटू फोर सिक्सटीन होता है, सिक्स यूनिट डिजिट होती है, सिक्स इंटू सिक्स हमारा क्या होता है थर्टी सिक्स होता है, थर्टी सिक्स में भी सिक्स यूनिट डिजिट होती है। तो अब आप कहोगे, अब मैं कहूँगा चलो अब बताओ और बताओ फोर आएगा या सिक्स आएगा। आप कहोगे सर फोर करने पर तो one zero four into four sir four hundred ही आएगा। One zero six into six sir जी हाँ सिक्स करने पर तो सर सिक्स हंड्रेड समथिंग जाएगा। ठीक है, सिक्स हंड्रेड समथिंग जाएगा और यहाँ पर भी सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स नंबर है, इसका मतलब है कि क्या आएगा, सिक्स आएगा। है अप्रोच या नहीं है बताओ, क्या पूरा क्या पूरा सॉल्व करने की जरूरत पड़ रही है यहाँ पर? ठीक है, तो थोड़ा सा यार माइंड तुम, माइंड तुम्हें भगवान ने दिया ना, तो इसका यूज करना सीखो बस, कैसे यूज करना है। ठीक है, और मैं तुम्हारे को बस वो वे ही दिखाऊंगा, वो पाथ ही बताऊंगा कि कैसे आपको इस चीज को यूज करना है। ठीक है, तो वन जीरो, क्योंकि ये सब चीजें देखो बुक में भी है, अगर आदमी बुक से सीख लेता ना तो एक ट्यूटर की जरूरत नहीं पड़ती। एक बात बता देता हूं मैं, ट्यूटर तुम्हारे को ओनली डायरेक्शन देगा। ठीक है, ये सोल्यूशंस तो तुम्हारे को इंटरनेट पे ढेरों मिल जाएंगे, तुम सीधे डालोगे ना गूगल पे NCERT solutions of class eight six point four, तुम्हारे को ये सोल्यूशंस इसके बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट साइट्स पे मिल जाएंगे। बट यार सोल्यूशन से मतलब नहीं है, मैं फिर से कह रहा हूँ, अप्रोच सीखनी है maths में, maths पूरा अप्रोच है। ठीक है, सोल्यूशन से अगर कुछ करना होता ना तो सब बच्चे लाखों करोड़ों स्टूडेंट्स जो है ना वो कभी ट्यूटर से नहीं पढ़ते हैं, वो ओनली किससे पढ़ते हैं, ओनली बुक से ही पढ़ते हैं। बुक्स में कहता हूँ बिल्कुल सही चीज़ होती है, ठीक है, एक आपकी नॉलेज को गेन करने के लिए, बट जो चीज़ें सीखी जाती है ना वो एक ट्यूटर के बिना नहीं सीखी जाती है। मैं फिर से कह रहा हूँ, तो चीज़ों को समझने की कोशिश करो। ठीक है, तो देखो यहाँ पर हमने क्या करा, यहाँ पर हमने करा कि सर आपने खुद ने ही बताया भाई फोर तो नहीं आएगा सर, सिक्स आएगा। मैंने कहा ये लीजिए सिक्स। ठीक है, और कंफ्यूजन भी है ना तो आप एक बार फोर रख के देख लीजिए और एक बार सिक्स रख के देख लीजिए, जो आएगा सिक्स थर्टी सिक्स वो रखिए। ठीक है, तो वन जीरो सिक्स को सिक्स से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या आएगा, सिक्स थर्टी सिक्स आएगा। सिक्स थर्टी सिक्स में से सिक्स थर्टी सिक्स लेस करेंगे तो जीरो आएगा। क्या रखने पर आया, क्या डिजिट रखने पर आया, सिक्स डिजिट रखने पर आया, तो ये हमने लिख दिया सिक्स, तो ये आ गया हमारा फिफ्टी सिक्स। तो थ्री वन थ्री सिक्स जो है वो square root है किसका, फिफ्टी सिक्स का। तो थ्री वन थ्री सिक्स का जो square root होगा वो फिफ्टी सिक्स होगा। क्लियर है, चलिए आगे बढ़े।
आ जाओ लास्ट वाला क्वेश्चन, और इसको क्या कर दो, इसकी तो धज्जियाँ उड़ा दो तुम अच्छे से, ठीक है। उड़ानी है या नहीं उड़ानी है बताओ? हाँ, इतने दिन तो ये तुम्हारे को डरा रहा था, अब तुम्हें नहीं डराएगा ये, ये गारंटी है मेरी, ठीक है। अब तुम डराओ इसको, लो करो फटाफट। तो देखो पीछे से पेयर बनाना है, हमने तो यही सीखा है, तो ये लीजिए पीछे से पेयर बनाया। फर्स्ट वाला पेयर उठाना है, हमने यही सीखा है, ये लीजिए फर्स्ट वाला पेयर उठाया, मतलब नाइन उठाया। अब नाइन किसके के करीबन है, आप कहोगे सर थ्री के करीबन है, ठीक है, क्योंकि थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन, और यार ये तो बिल्कुल इक्वल आ गया, ठीक है, कोई परेशानी नहीं है, इक्वल आया तो कोई दिक्कत नहीं है, बट मैक्सिमम नहीं जाना चाहिए, बस नाइन से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, तो बिल्कुल थ्री लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो थ्री का स्क्वायर क्या है नाइन, तो ये हम लिखेंगे थ्री, ठीक है। जो नंबर यहाँ लिखते हैं वही नंबर यहाँ पे लिखते हैं, और प्लस भी थ्री करना है, रट गया होगा ये तो, तो थ्री प्लस थ्री कितना होता है सिक्स। अब मैं आपको बताऊंगा कि यार स्टॉप कर दो, ये चीज़ें करने की जरूरत ही नहीं है तुम्हारे को, ठीक है, ये चीज़ें करने की आपको अब जरूरत नहीं है आगे। अब आपको क्या करना है, ये प्लस थ्री प्लस थ्री कुछ भी नहीं करने की जरूरत है देखा जाए तो, ठीक है, कुछ भी नहीं करने की जरूरत है, या आप चलो कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि देखो आंसर आ चुका है, आंसर आ चुका है, क्योंकि आपने जब करा ना थ्री प्लस थ्री, देखो थ्री का स्क्वायर क्या आया हमारा नाइन आया, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, तो नाइन लिखेंगे, और यहाँ पर नाइन लिखेंगे तो नाइन में से नाइन लेस करेंगे तो क्या आएगा हमारा जीरो आएगा, ठीक है। और नेक्स्ट पेयर जो है वो किसका है, डबल जीरो का है, ठीक है। और square root के अंदर ध्यान रखना, square root के अंदर जो डबल जीरो होता है ना, तो वो सिंगल जीरो में हो जाता है, समझ रहे हो। जब डबल जीरो, डबल जीरो का आप square root निकालोगे तो इसका square root क्या निकलेगा, सिंगल जीरो निकलेगा। क्लियर है बात, बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? मतलब मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि अगर आप हंड्रेड का square root निकालते हो, किसका, हंड्रेड का square root निकालते हो, तो आप क्या करोगे, सिंपल सी बात है, ये डबल जीरो जो है ना वो एक जीरो के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो जब हंड्रेड का square root निकालते हैं तो हमारा टेन आता है, ठीक है, वन तो आएगा ही, क्योंकि आपको पता है वन का, अगर चलो मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं आपसे, square root ऑफ वन बताओ क्या होता है, जल्दी से, क्या होता है square root ऑफ वन? हाँ क्या होता है बताओ। तो square root ऑफ वन होता है ओनली वन, ये बात ध्यान रखना, क्योंकि वन को इंटू वन से करेंगे तो वन ही तो आएगा, तो square root ऑफ वन क्या आएगा हमारा, वन ही आएगा। तो square root ऑफ वन तो हमने निकाल लिया वन, एंड डबल जीरो का भी square root निकालेंगे तो वन जीरो आएगा, ठीक है। ऐसे ही सिमिलरली तुम्हारे को अगर फोर टाइम्स जीरो लिखा हुआ है, देखो एक, एक दो तीन चार, ऐसे फोर टाइम्स जीरो लिखा हुआ है, तो आप पेयर बनाओ ना, ये लीजिए एक पेयर बन गया, ये पेयर बन गया, तो ये एक पेयर बन के एक जीरो आ गया, फिर ये एक पेयर बन के एक जीरो आ गया, ये लीजिए आ गया, तो ये दो जीरो आएंगे। यहां पर देखो जीरो का कितने पेयर थे, जीरो का ओनली एक पेयर था, तो ये तो थ्री से हमारा पूरा पूरा रिड्यूस हो गया था, आगे करने की जरूरत ही नहीं है। आगे क्या करेंगे, अब जीरो आ गया ना हमारा, और ये जो डबल पेयर बना हुआ है जीरो का, इसकी जगह हमारा क्या जाएगा, यहां पर square root के अंदर एक जीरो आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है। एक एग्जाम्पल और इसको थोड़ा सा क्लियर अपन कर देते हैं ताकि आपको थोड़ा सा भी डाउट नहीं रहे। मैं नहीं चाहता हूं कि यार तुम्हारे अंदर मतलब थोड़ी सी भी अगर प्रॉब्लम आ जाए ना तो मुझे चिंता हो जाती है, सच में बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए तुम्हारे को, ठीक है। तो बिल्कुल भी डाउट्स नहीं होने चाहिए तुम्हारे को।
चलो मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको। मैं अगर आपको बोलता हूं कि चलो निकालो, क्या निकालो, फोर, ये किसका square root है बताओ, इसका square root निकालो। अगर मैं तुम्हारे को बोलता हूँ four zero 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 इस टाइप से मैंने दे दिया, क्या है बताओ, वन टेन हंड्रेड, चलो छोड़ो इसको मत करो तुम, तो ये देखो ये क्या है। तो आप क्या करोगे, पीछे से पेयर बनाओगे, ये पेयर बनाया सर, ये एक पेयर बनाया, ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, ये ध्यान रखना, ये मैंने एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन दे दिया आपको, ये एक पेयर बनाया और ये सिंगल रह गया। आप क्या करोगे, पहला वाला फर्स्ट पेयर क्या है, फोर है, इस फोर को उठाओगे और चेक करोगे फोर जो है वो किसके नियरेस्ट आता है। आप कहोगे सर टू के नियरेस्ट आता है, तो टू का square होता है, मैंने कहा बिल्कुल सही है, तो लिखो यहाँ पर टू, ठीक है, और यहाँ पर लिखो फोर, और यहाँ पर लिखो टू, और जो यहाँ पर टू होता है वही यहाँ पर हम लिखते हैं टू, है ना। अब आगे करने की जरूरत नहीं है, क्यों आगे नहीं करेंगे, क्योंकि देखो फोर में से जब फोर लेस करोगे तो जीरो आएगा, आएगा, और आगे भी हमारे क्या है, जीरो ही है। हाँ आगे अगर कोई डिफरेंट डिजिट होती, कोई डिजिट होती जीरो के अलावा, तो हम आगे प्रोसेस करते हैं, लेकिन यहाँ तो जीरो आ गया, तो अब आगे क्या करेंगे हम, करके नहीं करेंगे ना। अब हमें क्या करना है, जीरो के साथ में खेलना है। देखो जीरो के कितने पेयर्स बने हुए, वन टू थ्री, कितने पेयर्स बने हुए जीरो के, थ्री, बस यहाँ पर थ्री जीरो लिख दो बस। तो फोर ये जो वैल्यू दी हुई है इसका जो square root निकलेगा वो क्या निकलेगा हमारा, टू थाउजेंड। क्लियर है, आ गया ना समझ में। तो एग्जाम में अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो वो भी कर लोगे ना, ठीक है। ऐसा नहीं कि तुम एंड तक खेलो इसी जैसे, हाँ यहाँ पर टू प्लस टू कराओगे फोर, अब आप सोचोगे यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू रखे जिससे क्या है, नहीं इतना नहीं करना है, बस यहीं पे जीरो आ गया ना, अब आगे नहीं खेलना है इसके साथ में, अब आगे इनके साथ में ही खेलना है आपको। तो आ सकता है एग्जाम में, कोई पता नहीं है, आया ना नाइन हंड्रेड वाला भी तो आया, ठीक है, कितना ईजी क्वेश्चन दे दिया है देखा जाए तो, ठीक है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ यार लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.